हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम class 12th hindi के vitan भाग 2 का जो Chapter-1 है वो है सिल्वर वेडिंग, ये आज हम पढ़ने वाले हैं। पूरा कंप्लीट इसका फुल सार भी आज हम इसके वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले चैनल पे नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। तो यहाँ पर जो आरोह बुक्स है उसके भी चैप्टर्स मैंने यहाँ पर करवा दिए, तो आप जाकर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आपको जो चैप्टर देखना है वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। अब आज हम जो पढ़ने वाले हैं vitan भाग 1 को पढ़ने वाले हैं, जिससे भी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सिल्वर वेडिंग बहुत अच्छी है ये कहानी, ये आज हम देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। तो जो सिल्वर वेडिंग कहानी है ये लिखी गई है मनोहर श्याम जोशी जी द्वारा। थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। तो जो मनोहर श्याम जोशी जी है, इन्होंने दूरदर्शन कार्यक्रम पर जो आपने सीरियलें देखी होंगी वो है हम लोग और बुनियाद, ये जो दो सीरियलें थी इन्होंने इनके ही द्वारा लिखी सीरियलें थी। तो बहुत अच्छी सीरियलें थी और लगातार बहुत सालों तक लोकप्रिय सीरियलें में से एक थी। बहुत सालों तक यहाँ पर जो सीरियल थी वो बुनियाद और हम लोग बहुत प्रसिद्ध सीरियल है, इनको सभी जानते हैं। तो उन्हीं लेखक के द्वारा ये मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखी गई है। बहुत अच्छी कहानी है, तो शुरू करते हैं। अब देखिए इसके पात्रों के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कौन कौन है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आ, सबसे जो कहानी जिसके ऊपर पूरी बेस्ड है वो है यहाँ पर यशोधर पंत जी के बारे में। तो जो कौन है, एक सेक्शन ऑफिसर है, यानी कि इनको शॉर्ट में यहाँ पर वाई डी पंत कहा जाता है। वाई यानी यशोधर और डी यानी यहाँ पर वाई यानी यशो और डी यानी धर, तो यशोधर वाई डी पंत यानी कि। तो यहाँ पर है उनकी पत्नी रहती है और उनके 4 बच्चे रहते हैं। तो 3 यहाँ पर उनके बेटे और एक बेटी रहती है। ये होता है पूरी फैमिली में। और यहाँ पर जो आ, और आगे आपको पूरी स्टोरी में यहाँ पर मिल जाएगी बहुत सारी चीज़ें। तो जो ये कहानी है ये किस पर आधारित है? ये कहानी जो है पीढ़ियों के यानी कि जो जनरेशन गैप है उस पर है कि किस प्रकार से जो आपसी जो सामंजस्य बैठता है, जैसे यहाँ पर नई जनरेशन में और पुरानी जनरेशन के बीच में, तो वो किस प्रकार से है उसके बारे में जो यहाँ पर आधुनिकता की जैसे कि हम बात करें आज के ज़माने में, तो मॉडर्न जो यहाँ पर है आधुनिकता की ओर जाता जो समाज है उसके बारे में एक नई यहाँ पर चीज़ें हैं। और जो पुराना समाज है उनके बीच में तो द्वंद्व है उसको भी यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से मनोहर श्याम जोशी जी ने प्रस्तुत किया है। तो यहाँ पर पूरा कुछ कुछ शब्दों का जैसे प्रयोग होगा वो जो कहानी में आपको मिलेंगे दो, दो शब्द जो है एक तरीके से इनको मुहावरे या जुमला कहेंगे, तो वो है जो हुआ होगा, ये एक ज़्यादा प्रयुक्त करते हैं कौन, यशोधर पंत जी, जो हुआ होगा। और दूसरा है सम हाउ इम्प्रायर, तो ये जुमले के रूप में प्रयोग हुए, मतलब उनको जब प्रयोग करना होता है तो इस प्रकार से वो शब्दों को प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर आधुनिकता समाज के बारे में और जो पुराने समाज उसके बारे में जो कहानी है ये प्रस्तुत करती है, किस प्रकार से जनरेशन गैप पर आधारित एक तरीके से कहानी जो पीढ़ियों के अंतर को बताना चाहती है कि जो नई पीढ़ी है उनका किस प्रकार से सोच है और जो वर्तमान पीढ़ी है उनकी सोच किस प्रकार से है। तो दोनों के बीच में कहानी बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से वास्तविकता को बताती है। तो देखिए यहाँ पर जो कहानी शुरुआत होती है वो यहाँ पर उनके दफ्तर से होती है, किसके, जो यशोधर पंत है उनके दफ्तर से कहानी शुरू होती है। अब यहाँ पर शाम के जो है 5:30 बज चुके हैं उनकी घड़ी में, और जो उसकी उनकी ऑफिस की घड़ी है उसमें देखते हैं तो वहाँ पर केवल अभी कितना बच रहा है, अभी केवल पाँच बजकर पच्चीस मिनट ही हो रहा है, मतलब 5 मिनट इस प्रकार से पीछे है वो घड़ी। तो यहाँ पर वो देख लेते हैं कि जो उनके हाथ में घड़ी है वो यहाँ पर वो हमेशा मानते हैं कि जो उनके हाथ में घड़ी उन्होंने कलाई में घड़ी पहनी है वो बिल्कुल करेक्ट टाइम पे चलती है, कभी भी वो आगे पीछे नहीं होती, ऐसा मानते हैं।
क्योंकि जब भी वो पूरा कामकाज जो करते हैं डेली रूटीन के हिसाब से, वो क्या करते हैं, इसी को मान कर लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर वही है, तो उन्होंने जो दफ्तर की घड़ी उसको क्या ठहरा दिया, सुस्त बता दिया कि यही घड़ी सुस्त है, मेरी घड़ी तो हमेशा चालू ही रहती है और अच्छे समय पे चलती है, ऐसा उन्होंने कर दिया। तो वाई डी पंत जो है, यशोधर पंत यहाँ पर, और अब जो वहाँ पर अब उनका ऑफिस का पूरा कामकाज निपटाते हैं और कई बार उनका क्या काम होता है, जो पाँच बजे तक का उनका कामकाज हो जाता है, उसके बाद में वो चलते चलते क्या करते हैं, जो उनके जूनियर है, हालांकि यहाँ पर जो वो बहुत सीनियर हो चुके हैं यशोधर पंत जी है, तो उनके कभी कभी जूनियरों से बातचीत कर लेना, जैसे कि हर बार होता है। अब यहाँ पर अगला जो पार्ट आता है वो है किशनंदा। तो किशनदा यहाँ पर जो है वो कौन है, यहाँ पर किशनदा पांडे, ये जिनको वो अपना मानते हैं इंस्पिरेशन, सारी इंस्पिरेशन ये इन्हीं से लेते हैं कि वो किस प्रकार से व्यवहार करते थे किशनंदा यानी कृष्णानंद। यहाँ पर उनके बारे में भी आपको और डिटेलिंग मिलेगी। तो यहाँ पर जो है किशनदा, इनको ही ये मानते हैं, वो जैसी चीज़ें करते थे, जैसे उनका हंसना बोलना मुस्कुराना उनका व्यवहार, उसी को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर वही वर्णन पूरा किया गया है। अब यहाँ पर आगे जो बातचीत होती है वो यहाँ पर सीधे जैसे उनके जो जूनियर सीनियर्स हैं उनके बीच में यहाँ पर कि जो आगे बढ़ते हैं यशोधर पंत जी, वो सारी बातचीत यहाँ पर बताई गई है। तो अब यहाँ पर जैसे ही वो ऑफिस से कुछ काम काज निपटा के ऑफिस में निकलते हैं तो वहाँ पर जो चड्डा साहब है वो उनसे कुछ क्वेश्चन यहाँ पर पूछ लेते हैं, उनसे बातचीत करते हैं। जैसे ये डायरेक्टली जो भर्ती हुए थे असिस्टेंट ग्रेड पे वो है चड्डा। तो यहाँ पर जो है वो बात करते हैं, उनके बारे में बोलते हैं कि जो आपकी चुनेदानी का क्या हाल है, ऐसे करके वो उनको सीधे एक तरीके से व्यंग्य करते हैं। तो यहाँ पर जो है पंत जी सीधे से जवाब देते हैं, यशोधर पंत जी, और अनदेखा कर देते हैं और कहते हैं कि मिनट टू मिनट करेक्ट चलती है। जो चुनेदानी उनको कह रहे हैं वो उनकी घड़ी की ओर निशाना कर रहे हैं, वक्त सही देती है कि नहीं, इस कारण ऐसा पूछते हैं। अब चड्डा ने कुछ और होकर पंत जी की कलाई थाम ली और ये ऐसा जो है यशोधर बाबू जैसे आप करते हैं, कई बार आप एक दूसरे से मिलते हो तो ऐसे ही हाथ से हाथ मिला लेते हो, तो बिल्कुल वैसे उन्होंने ऐसा करा, लेकिन यशोधर बाबू ने जल्दी से छोड़ दिया। और यहाँ पर वो दफ्तर में जब भी होते हैं तो कृष्णदा को भाई नहीं साहब कहते और समझते थे, क्योंकि जो कृष्णदा है उन्होंने उसे उन्हें बहुत हेल्प की थी। किसको, पंत को, पंत जी को, यशोधर पंत जी को बहुत मदद भी की थी उन्होंने। उनके यहाँ पर रहे थे थोड़े दिन जब वो युवा हुआ करते थे, जब उनके पास कोई नौकरी साधन कुछ भी नहीं था तब का है, तो बहुत छोटे भी थे वो, तब की बात यहाँ पर है। तो अब वो यहाँ पर जो घड़ी की ओर देखते हैं, कौन, जो चड्डा साहब है घड़ी की ओर देखते हैं और यहाँ पर बोलते हैं कि ये घड़ी तो जो है बहुत पुरानी बाबा आदम के ज़माने की है, अब तो एक डिजिटल ले लो, एक जापानी सस्ती भी मिल जाती है बोले। लेकिन अब यशोधर पंत है वो जवाब दे देते हैं कि ये घड़ी कहाँ मिली थी मुझे, मेरी शादी में मिली थी और मैं पुरानी चाल का हूँ बोले, तो हमारी घड़ी भी पुरानी चाल चलेगी और राइट टाइम चल रही है, क्यों ये ऐसा करके बातचीत उनके बीच में चलती है। अब यहाँ पर लगातार जैसे होता है, अब एकदम से यशोधर पंत सारी बातें बता देते हैं और दोनों के बीच में बात होती है, लेकिन अब पुरानी जो चाल है उनके बीच में चले जाते हैं, मतलब अब जो टाइम है वो रिवर्स हो रहा है। तो यहाँ पर यशोधर पंत अपने पुराने दिनों को याद करते हैं, बहुत पुराने, जब उनकी मुलाकात कृष्णदा से हुई थी वाली बातें याद करते हैं। तो अब यहाँ पर जो है अब वास्तविक वर्तमान में कहानी नहीं चल रही, अब कहानी थोड़ी पीछे जा चुकी है। तो चलिए पीछे क्या हुआ था वो देख लेते। तो अब वो ये कब की बात है, जब वो कृष्णदा से मिले थे। तो यहाँ पर।
तो जैसा कि चड्डा साहब और जो यशोधर पंत जी उन्होंने हाथ मिला, उस तरीके से उनको याद आया कि रेमजे स्कूल अल्मोड़ा में, जहाँ से कभी यशोधर बाबू ने क्या की थी पास, मैट्रिक परीक्षा पास की थी। तो इस तरह से यहाँ पर आगे बढ़ाया था उन्होंने। तो यहाँ पर जो श्रोता है, वक्ता यानी जो बोलने वाले सुनने वाले, उस प्रकार से हाथ ठोक कर मिला दिया करते थे, जैसे परंपरा टाइप से। तो यहाँ पर अब किशनदा का जो है पूरा आपको मिलेगा वर्णन, कौन थे, किस प्रकार से उन्होंने उनकी हेल्प की यशोधर पंत की, वो पूरा वर्णन यहाँ मिल जाएगा। तो ये परंपरा कहाँ थी, किशनदा के क्वार्टर में भी थी, जहाँ पर यशोधर पंत रोजी रोटी की तलाश में आए थे और केवल मैट्रिक पास थे। तो उनको शरण मिली थी किशनदा के पास में, इसी कारण वो किशनदा के इतने गुणगान करते हैं। अब किशनदा कौन थे, तो उनके एक तरीके से मेंटर समझ सकते हैं तो कुंवारे थे। और यहाँ पर वो जो किशनदा है वो भी शादीशुदा नहीं थे, पहाड़ से आए हुए बहुत सारे जो लड़के उनका यहाँ पर रहते थे बहुत सारे, जैसे कुछ कारणवश जैसे उनको कुछ कमाई वगैरह करना हो तो यहाँ पर वो जैसे आते तो मैस जैसा ही था, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं हॉस्टल टाइप का, जहाँ पर आपको जो भोजन है वो मिलता था। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ता था, मिलकर लाओ खाओ पकाओ, ऐसा काम था। तो यशोधर बाबू जब दिल्ली, जिस समय दिल्ली से आए थे उनकी उम्र सरकारी नौकरी के लिए कम थी, तो यहाँ पर कोशिश करने पर भी वो वहाँ पर बॉय सर्विस में भी लग सकते थे और उन्हें नौकरी चाहिए थी। तो किशनदा ने क्या करा, उन्हें मैस का उनके यानी कि जो एक तरीके से जिस जिसको खाना चाहिए होता है वो बना के लाते हैं, जैसे ग्रुप सर्कल में होता है, जितने भी लोगों को खाना बनाना है वो अपना सामान ले लेकर आते हैं और यहाँ पर पूरा खाना बनता है और सब मिलकर उसको खाते हैं। तो यही मैस बना लिया था। तो इसका रसोईया किसको बना दिया, यशोधर पंत जी को। तो अभी कहानी याद रखिए, पुराने दिनों में चल रही है। तो यहाँ पर उन्होंने उनको रसोईया बना दिया और बाद में इसके बदले में उसे कुछ पैसे भी देने लगे। उन्होंने यशोधर को पचास रुपए भी उधार दे दिए और अपने लिए, और कहा यशोधर को कि जाओ तुम इसके कपड़े भी बनवा लो और अब कुछ पैसे रख लो ताकि अपने गांव पैसा भेज सको। और बाद में किशन दा ने क्या करा, जो यशोधर पंत है उनको अपने नीचे नौकरी दिलवाई और दफ्तर जीवन में भी मार्गदर्शन किया। तो जो आज सेक्शन ऑफिसर आज यहाँ पर यशोधर पंत को बताया गया वो सारा किशन दा के अनुसार दिया गया। अब चड्डा ने जोर से कहा, अब आगे जो कहानी है पूरी हो चुकी है यहाँ पर कंप्लीट, मतलब किशन दा ने उनको हेल्प की थी। अब कहानी आती है फिर से दफ्तर की ओर, तो चलो दफ्तर की ओर देख लेते हैं। अब फिर से चड्डा की है, तो अब यहाँ पर जो है मेनन और चड्डा उनके दफ्तर के ही कर्मचारी हैं। तो यही हो रहा है। अब यहाँ पर जो है किन ख्यालों में खो गए, मतलब जो ख्याल कर रहे थे यशोधर पंत अभी तक ख्यालों में डूबे थे पुराने दिनों की याद में। तो अब मेनन पूछ रहा है कि आपकी शादी हुई कब थी। अब जैसा उन्होंने बताया कि भाई मेरी शादी पे मिली थी मुझे घड़ी, तो अब बता रहे कि कब हुई थी भाई। अब यहाँ पर उन्होंने हाथ खींचा और सीधे बोलते हैं now let me see, I was married on six February nineteen forty seven, यानी कि यहाँ पर उनकी छः फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को शादी की uh, जो है ये डेट है, उनकी सालगिरह है। तो यहाँ पर कहानी आगे बढ़ती है। अब मैना ने फटाफट से एकदम से सब कुछ सोचा और बोला यहाँ पर many happy returns of the day sir, आज तो आपका क्या है सिल्वर वेडिंग है। यहाँ पर बोलते हैं यानी कि आपकी शादी की सालगिरह है।
और यहाँ पर सिल्वर वेडिंग है क्योंकि पूरे पच्चीस साल हो चुके हैं, इसी कारण इसको यहाँ पर जो है सिल्वर कहा जाता है, जुबली यानी कि यहाँ पर कहेंगे तो इस प्रकार से है, पच्चीस साल हो गए ऐसा करके बोलता है। अब यशोधर जी थोड़ा शर्माते हैं, जैसा कि किशनदा के अनुसार उन्होंने सीखा था किशनदा से ही। अब यहाँ पर होता है, अब चड्डा ने घंटी बजाकर चपरासी को बुलाया फटाक से कि अब जैसे पता चलता है कि भाई आज तो इनकी जो है सिल्वर वेडिंग है, यानी कि यहाँ पर शादी की इनकी पच्चीसवीं सालगिरह है, तो बोलते हैं जाओ इनसे नो पैसे ले लो और सारे सभी के लिए चाय पानी का इंतजाम करो। अब यशोधर जी बोलते हैं अरे ये वेडिंग एनिवर्सरी सब गोरे साहबों के चोचले हैं, यानी कि हमारे यहाँ नहीं होता कुछ ऐसा, कुछ हम नहीं मानते, ऐसा यशोधर पंत जवाब देते हैं। अब यहाँ पर चड्डा का तो पार्टी चाहिए होती क्योंकि सिल्वर वेडिंग है, तो बोलता है कि ज़्यादा कुछ नहीं, बस चाय मट्ठी लड्डू इतना दे दो, बोले इसमें भी कोई ज़्यादा पैसे नहीं लगने वाले, ऐसा करके बोलता है। और यशोधर बाबू जेब से बटुआ और दस का नोट निकालते हुए बोलते हैं जाइए आप लोग चाय पी लीजिए। दैट तो I I do not mind, लेकिन जो हमारे लोगों में कस्टम नहीं है उस पर इंसिस्ट करना दैट मैं सम how employer find करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो समहाउ एम्प्लॉयर फाइंड आ रहा है दोनों को यहाँ पर जुमले में प्रयोग किया गया है, जैसे कि जो हुआ होगा और यहाँ पर मैंने आपको पहले बताया था, तो इनका अर्थ है जिस प्रकार से जो कार्य हो रहा है उसी को होने दिया होगा। तो ये कार्य के बारे में ऐसे वर्ड्स आए हैं आपको बहुत जगह। तो यहाँ पर यशोधर बाबू दस रुपये देते और कहते हैं कि जाइए चाय पानी इसमें पी लीजिए, ऐसा करके बोलते हैं, तो वो नहीं लेते हैं। और फिर यहाँ पर जो है आगे और बात होती है कि और दस रुपये निकालने के लिए होते हैं, लेकिन वो नहीं मानते हैं और बोलते हैं। अब जो पूरा यहाँ पर ऑफिस के सारा ऑफिस के दफ्तर के जितने भी लोग हैं सभी जानते हैं कि यशोधर बाबू के जो है जेब में कम से कम डेढ़ सौ रुपये रहते ही हैं, भले उनका दैनिक खर्चा उनको बहुत सारा हो, पर यहाँ पर जो यशोधर बाबू है वो अपने ऑफिस से साइकिल से ही जाते हैं, यानी कि घर से लेकर ऑफिस तक का वो सारा सब कुछ साइकिल पे कवर करते हैं। पर उनके जो बच्चे हैं वो ये नहीं चाहते कि उनके पिताजी साइकिल पे आए, क्योंकि उन्हें अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो मॉडर्न ज़माने के बच्चे हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि उनके पिताजी ने साइकिल पर ना सवार होकर किस पे जाना चाहिए, स्कूटर पे जाना चाहिए। ऐसा कौन चाहते हैं, जो यशोधर बाबू है उनके बच्चे चाहते हैं, क्योंकि यशोधर बाबू जो है सारा स्टाफ को पता है, सारा सेक्शन यानी कि जो उनका पूरा स्टाफ है, जो कर्मचारी सभी जानते हैं कि यशोधर बाबू के पास हमेशा सौ डेढ़ सौ रुपये पड़े रहते हैं। जब भले हालांकि उनका दैनिक खर्चा नगण्य है, पर उनके पास बस टिकट का भी खर्चा नहीं हो, कैसे आते हैं, साइकिल से आते हैं, क्योंकि उनके बच्चे उन्हें लोग साइकिल से यहाँ पर मना भी करते हैं उनके बच्चे कि उन्हें किससे आना चाहिए, स्कूटर से आना चाहिए, क्योंकि इससे उनका इंप्रेशन क्या होता है, ख़राब होता है, उनका ऐसा लगता है उनके बच्चों को। तो यही यहाँ पर बताया गया है। और आगे जो है इस प्रकार से है। अब यहाँ पर चड्डा और जोर देता है और बोलता है कि और कुछ दे दीजिए पार्टी में, जैसे वो मांगता है, तो वो बोल रहा है दावत चाहिए होती है उसको, यहाँ पर हंसी मजाक में करता है। और यहाँ पर जो थोड़ा बहुत हंसी मजाक की परंपरा है वो यहाँ पर कृष्णदा के इसमें भी है, तो ये भी वर्णन इसमें किया है।
अब यशोधर बाबू का जो दैनिक क्रियाकलाप था इस प्रकार से था कि जब भी वो दफ्तर से लौटते तो वो बिरला मंदिर जाते और उसके उद्यान में बैठकर कोई ना कोई प्रवचन सुनते या स्वयं ही जो प्रभु का ध्यान लगाते हुए आते थे। और ये उनके बच्चे और जो पत्नी उनकी अच्छा नहीं लगता था उनको कि वो क्यों जाते इधर उधर और इतना समय लगा देते थे। हालांकि उनका ऑफिस का कार्य है वो साढ़े पाँच बजे तक का पूरा सीमित हो जाता था, लेकिन वो घर हमेशा साढ़े पाँच तक कभी नहीं पहुँचते या छः बजे तक भी नहीं, उनका समय जो है वो आठ बजे तक उनको घर पहुँचने में आठ बज जाते थे। तो यहाँ पर जो वर्णन है वो यशोधर बाबू के क्रियाकलापों के बारे में, किस प्रकार से उनका दैनिक, तो वही यहाँ वर्णन किया गया है कि वो घर कब तक पहुँचते, आठ बजे तक पहुँचते। उनका दफ्तर भले पाँच बजे छूट जाए पर पहुँचना उनको उतने बजे। तो वो रास्ते से दफ्तर से आते तो क्या लेकर आते, साग सब्जियाँ भी लेकर आते। और यहाँ पर जो आज बिरला मंदिर जाते हुए उन्होंने क्या करा, उनकी निगाह पड़ी आज जो उनकी सिल्वर वेडिंग थी जिसमें किशनदा का तीन बेडरूम वाला क्वार्टर भी हुआ करता था। यहाँ पर वो जो मंदिर के पास है देखा उन्होंने तो उनको याद आ गई। और इधर से गुजरते हुए कभी डी आई जेड एरिया की बदलती शक्ल देखकर यशोधर बाबू को बुरा सा लगता है कि ये लोग सारा गोल मार्केट क्षेत्र तोड़कर यहाँ पर क्या बनाएंगे, बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग जो क्वार्टर्स होती है वो बना लेंगे यहाँ पर, फ्लैट्स वगैरह, ऐसा सोचते हैं। और यशोधर बाबू को पता नहीं कि वे लोग ठीक कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, ये सही कर रहे हैं, उनको कुछ अता ये नहीं है, बट वो यहाँ पर से निकल जाते हैं और उनको देखते हुए रहते हैं, उनके दिमाग में पुरानी यादें आ जाती हैं। और यहाँ पर जो है अब उनके फैमिली के बारे में थोड़ी सी बातचीत है जो आ, वर्णन कर रहे हैं। जैसे कि यशोधर बाबू है, उनकी पत्नी और बच्चों से हर छोटी बड़ी बात में मतभेद होने लगा। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि पीढ़ी का गैप है, जनरेशन गैप के कारण हो रहा है। जैसे उनके बच्चे जो है वो मॉडर्न ज़माने के हैं और वो क्या चाहते हैं, वो सारी चीज़ें चाहते हैं। जैसे कि अभी उनको उनके पिता का साइकिल पर ही जाना उनको अच्छा नहीं लगता है, वो चाहते हैं कि उनके पिता स्कूटर पर जाए, उनका इंप्रेशन बने। ये उनकी एक जनरेशन गैप में और और भी बहुत सारे कामकाजों को लेकर उनमें मतभेद है उनके पिता और बच्चों में भी। और जबकि यशोधर बाबू की जो पत्नी है वो पूरी तरीके से मॉडर्न आधुनिकता को अपनाने को तैयार है, परंतु यशोधर बाबू है वो आधुनिकता को भी अपनाने को तैयार नहीं है। इस कारण उनके मतभेद जो है वो थोड़े बढ़ते जा रहे हैं और इसी कारण जो है उन्हें घर जल्दी लौटना पसंद नहीं है, इस कारण वो आठ भी बजा देते हैं। और जब छोटे थे उनके बच्चे तब वो जल्दी जाते थे और बच्चों को उनकी पढ़ाई में भी मदद कर दिया करते थे और यहाँ पर जो है बहुत हेल्प करते थे बच्चों को। पर परंतु अब उन्हें घर जाने में समय लगता है क्योंकि वो नहीं चाहते कि जल्दी मिले। जो उनका बेटा है वो क्या करता है, डेढ़ डेढ़ हज़ार रुपये महीना तो जो कमाता है। और यहाँ पर यशोधर बाबू को इससे भी एक कंप्लेन है कि इतना जल्दी उसे इतना पैसा क्यों मिल रहा है, जबकि वो इतने सालों से नौकरी कर रहे हैं पर उन्हें कभी इतने ये ऐसे पैसे नहीं मिले, तो ये चाहते हैं। और जो यशोधर जी का दूसरा बेटा है दूसरी बार आईएएस तैयार देने की तैयारी कर रहा है, तो सबसे पहले जो बड़ा बेटा है वो डेढ़ हज़ार रुपये में करता है और यहाँ पर जो दूसरा है वो आईएएस की तैयारी कर रहा है। और यहाँ पर जो यशोधर बाबू के लिए समझ सकना असंभव है कि जब ये पिछले साल एलाइड सर्विसेज की सूची में उनका नाम आ चुका था, जो आईएएस की तैयारी कर रहा है उसका पहले नाम आ चुका था, पर आ, तब उसने ज्वाइन करने से इनकार क्यों कर दिया, उनकी अभी तक उनके समझ में नहीं आ रहा है। और जो उनका तीसरा बेटा है वो स्कॉलरशिप लेकर कहाँ चला गया है, अमेरिका चला गया है। और उनकी एकमात्र बेटी, जैसा मैंने आपको बताया था, तीन उनके बेटे हैं। सबसे पहला बड़ा बेटा जो है वो यहाँ पर डेढ़ हज़ार रुपये महीना से कमा रहा है। दूसरा है जो है वो आईएएस की तैयारी कर रहा है और यहाँ पर जो तीसरा बेटा है वो कहाँ चला गया है, अमेरिका चला गया है। और जो उनकी एकमात्र बेटी है वो क्या कर रही है, जितने भी उसके शादी के लिए उसको प्रस्ताव आ रहे हैं वो सारे को इनकार करते चले जा रही है। और कभी कभार उनको धमकी भी दे देती है यशो यशो यहाँ पर जो है पंत जी को कि वो कहाँ चले जाएगी, अमेरिका बस जाएगी, ऐसी धमकी दे देती है कभी कभार। यशोधर बाबू जो खुश तो थे उनके बच्चों की तरक्की से, पर वो यहाँ पर जो है अपनों में ही उनको परायापन महसूस होता था, क्योंकि उनके बच्चे जो है जनरेशन गैप को यहाँ पर लगभग उनके बीच में जो मतभेद है वो लगभग इसी को लेकर है, आधुनिकता और जो है पुराने पुरातन को उसी को लेकर है। अब जो उनकी पत्नी है यशोधर बाबू की, वो आ, मूल संस्कारों में से किसी भी तरह आधुनिक नहीं है, तथापि हालांकि वो पूरी तरीके से अपनाया नहीं उनकी पत्नी ने, लेकिन बच्चों की तरफदारी के कारण उन्होंने उन, अपने आप को भी मॉडर्न कर लिया है। पर एक कारण इसका ये भी है कि जब उनकी शादी हुई थी यानी यशोधर बाबू और उनकी पत्नी की, तो यहाँ पर अब जो उनकी शादी के समय का थोड़ा समय यहाँ पर बताया गया है, तो यहाँ पर उनकी पत्नी को कंप्लेन भी है कि जब उनके यहाँ पर ताऊजी और उनके दो बेटे विवाहित विवाहित बेटे भी रहा करते थे, तब उन्होंने क्या करा, कभी यहाँ पर पूरा संयुक्त परिवार में रहते थे, तब यशोधर बाबू ने आ, उनकी कभी साइड नहीं ली, उनकी सिर्फ किसकी चलने दी, उनकी जिठानियों की चलने दी। तो जो उनकी जो जिठानियाँ थी उनकी चलने दी, इस कारण उनका जो गुस्सा है इस पर था, आ, इसी कारण वो जो है बच्चों का अपने पक्ष लिया करती थी। तो ये उनके परिवार वाले के में बताया गया है। और यहाँ पर जो कृष्णदा का क्वार्टर के बारे में बात आई है वो भी इसी प्रकार से है। अब यहाँ पर यशोधर पंत जी है वो अपने जो लाइफ है उसको कंपेयर करते हैं किशनदा से। तो यहाँ पर वो उसके क्वार्टर के, जहाँ पर उनकी क्वार्टर थी किशनदा की, उसके क्वार्टर के सामने खड़े होते हैं और एकदम गहरी सांस लेते हुए छोड़ते हुए कहते हैं कि ये ये बहुत अच्छा होता है यदि वो किशनदा की तरह घर गृहस्थी का बवाल ही नहीं पालते, यानी शादी वादी ही नहीं करते तो बढ़िया रहते हैं और कम्युनिटी के लिए डेडिकेट कर देते हैं, अपने आप को समर्पित कर देते हैं समाज के लिए। यहाँ पर इस प्रकार से ऐसा सोचते हैं वो, यहाँ पर पंत जी सोचते हैं। और उनके सामने कुछ ऐसा भी नहीं था, पर जो किशनदा है उनकी पूरी लाइफ बीती वो इस प्रकार से थी कि वो यहाँ पर उन्होंने शादी नहीं की, लेकिन उनके साथ में रहने के लिए उनको यहाँ पर कोई जगह भी नहीं थी। अंत में जब उनका समय आया तो तो बहुत सारे जो उनके जान पहचान वाले थे उन्होंने भी उनको नहीं रखा। और स्वयं यहाँ पर जो पंत है वो यशोधर पंत जी जो है वो रखना चाहते थे, परंतु उस समय उनकी शादी हो चुकी थी और उनकी जो परमिशन है उनको घर से नहीं मिल सकती थी, तो इस कारण उन्होंने भी मजबूर होकर वो भी उनको नहीं रख पाए किशनदा को। और बाद में यहाँ पर साल भर बाद उनकी मृत्यु हो गई, मुरझाते हुए चले गए। तो जो शब्द यहाँ पर थे उन्होंने यशोधर बाबू को यही जवाब दिया था, क्या जो हुआ होगा, यानी पता नहीं क्या हुआ। इसका अर्थ जो जो जुमले आ रहे हैं यहाँ पर समहाउ और यहाँ पर जो हुआ होगा ये वर्ड है। तो वही है, जिन लोगों के बाल बच्चे नहीं होते, घर परिवार नहीं होता, उनको रिटायर होने के बाद जो हुआ होगा से भी मौत हो जाती है। यानी कि किशनदा का ये यहाँ पर है, यशोधर जी ये सब कुछ जानते हैं कि जिनके यहाँ पर शादी नहीं, घर परिवार नहीं, उनका ऐसा हाल होता है। तो ये वही यही वर्णन है यहाँ पर।
अब जो यहाँ पर अगला वर्णन है वो इसी प्रकार से है। अब यशोधर बाबू जो है अपने बच्चों से यहाँ पर कंप्लेन करते हैं कि जो बच्चे हैं उन्हें इतना भी समझाएंगे पर वो उन्हीं अनुसार करेंगे। तो यहाँ पर वही बात है कि किशनदा का एक वो जो आ, एक मुहावरा तरीके से कहेंगे या एक शब्द वाक्य जो उन्हें बार बार दोहराते हैं कि यहाँ पर जब बच्चे जो है वो कब समझेंगे, जब उन्हें आ, इनके सर पर क्या आएंगी, जिम्मेदारी आएंगी, तो अपने आप ही कैसे हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। तो यहाँ पर एक फिक्रा है जो किससे मिला उनको, किशन दास से ही विरासत में मिला है। तो यही वे चाहते हैं कि जो बच्चे हैं वो यहाँ पर जल्द से जल्द कैसे हो जाए, जल्द से जल्द उन्हें अपने जिम्मेदारी और तजुर्बे से वो वाकिफ़ हो जाए। यहाँ पर यशोधर बाबू जो है कभी कभी मन ही मन स्वीकार करते हैं कि जो ज़्यादातर उनके बच्चे या बीवी बच्चे जो है वो अधिक सुलझे हुए हो सकते हैं, लेकिन दो के चार करने वाली दुनिया में उन्हें कहाँ मंजूर है। तो वही बातें हो रही है कि किस प्रकार से उनके बच्चे और उनके बीच में तालमेल बैठाना कैसा हो रहा है। और यहाँ पर जो आगे वर्णन है वो गांव का पुश्तैनी घर के बारे में यहाँ पर बता रहे हैं। तो जो यशोधर बाबू का पुश्तैनी घर है उस पर बहुत सारे लगभग अब टूट फूट चुका है और उस पर बहुत सारे लोगों का हक है कि जो उसका बंटवारा होगा तो वो अलग अलग आएगा, लेकिन अब इतना बसना फिर उसकी मरम्मत करना ये सब बेकार का काम है, उन्हें ऐसा लगता है और इनके बारे में सोचते हैं। और जब कभी उनकी पत्नी भी उनके भविष्य के बारे में सवाल करती तो वो भी जो इनके पास है वो ऐसा सोचते हैं। तो उनके बीच में यही रेखांकित जो है बातें होती है। और यहाँ पर उनको जो यशोधर बाबू है कोई नकली ऐसी करने के लिए बातें कर रही है, बातें सारा चीज़ों सोचकर जो कर रहे हैं यहाँ पर वो वही वर्णन आपको मिल जाएगा पूरे पेज में। अब यशोधर बाबू जो है वो प्रवचन सुन रहे थे यहाँ पर जो व्याख्या वगैरह यहाँ पर, तो जैसे सुनने में यहाँ पर जनार्दन शब्द आया तो उन्हें किसकी याद आ गई, अपने जीजा जनार्दन जोशी की याद हो आई। और परसों ही कार्ड आया था कि उनकी क्या है तबीयत खराब है, जो पोस्ट कार्ड से उनको कार्ड आया होगा उसमें सोचने लगे कि जीजा जी का हाल पूछने उन्हें अहमदाबाद जाना होगा और यह प्रस्ताव उनके पत्नी और बच्चों को पसंद नहीं आएगा जैसे वो बताएंगे, क्योंकि सारा संयुक्त परिवार लगभग बिखर गया है। यहाँ पर जो दोष है वो चल रहे हैं, जैसे कि जनरेशन गैप मैंने आपको बताया वही। तो यहाँ पर आ, आ, जो बातें हैं वैसी हो रही है। तो अलग अलग बातें हुई है कि बच्चे जो है वो नहीं चाहते ऐसा, उनको ये कार्य भी पसंद नहीं कि कोई पैसे वगैरह का हो और लेन देन. और इस प्रकार से यहाँ पर बातें हो रही है। जो उनकी बुआ जी उनके यहाँ पर वर्णन आया है कि वो जो विधवा बुआ उनके पास अल्मोड़ा चले गए थे और वहीं यहाँ पर उन्होंने रहे और किस प्रकार से किशनदा जो है वो कुंवारे थे उनका वर्णन भी है। तो उनकी पत्नी वही कहती है कि वो कुंवारा था और किशनदा से उन्हें थोड़ी सी यहाँ पर जो है नोक झोंक होती है इस वर्णन में। और यहाँ पर जो उनकी पत्नी के बारे में यशोधर बाबू बताते हैं कि किस प्रकार से आ, उनकी पत्नी भी उनसे कंप्लेन करती है कि तुम्हें इतने सालों से रहते रहते बुजुर्गियत आ गई है, जैसा कि वो किशनदा था और उसे कोई घर परिवार का तो था नहीं किशनदा का, उसी प्रकार से तुम भी नहीं लेते हो लोड। तो ये उसको बोलती है, उनकी पत्नी जो है उनको बोलती है, किशनदा के बारे में भी बताती है।
और वो उनकी पत्नी से भी कहते हैं कि जिस तरह से तुमने अपनी आधुनिकता को अपना लिया है, तो यशोधर बाबू की जो पत्नी है वो थोड़े मॉडर्न तरीके से रहती है। वो क्यों? क्योंकि उनकी जो बेटी है उन्होंने यहाँ पर उनकी बेटी ने उनको ऐसा बताया रहने के लिए, तो पत्नी से वही कहती है कि जिस तरह तुमने बुढ़िया काल का या बगैर बाहा का ब्लाउज पहनना, रसोई से बाहर दाल भात खा लेना, ऊंची हील वाली सैंडल पहनना, ये सारे काम अपनी बेटी की सलाह पर सीख लिए, पर ये सम हाउ इम्प्रायर ही मालूम होते हैं, मतलब कभी कभार जो है यही मालूम होते हैं। और एनीवे तुम्हें करने से रोक नहीं रहा, लेकिन तुम भी मेरे जीने के ढंग पर कोई ऐतराज मत बताओ। तो यशोधर बाबू यहाँ कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें कुछ नहीं कह रहा हूँ, तुम जैसे चाहो वैसे रह सकते हो, तो तुम भी मेरे रहने पर क्यों सवाल उठाते हो? क्योंकि यशोधर बाबू की पत्नी को लगता है कि इन पर बुढ़ापा सवार हो चुका है, ये बुढ़ापे में जा चुके हैं, तो यही वो कहना चाह रही है। और यहाँ पर तमाम बातें उनके बीच में होती है और जो किशनदा है उनके शब्दों में भी वो बताते हैं कुछ कुछ कि कैसे ये बातचीतें हो रही है, सब कुछ यहाँ पर वर्णन चलते हुए रहता है। आगे जो है तो यशोधर बाबू ने बहुत सारे कार्य जो है किशनदा से ही सीखे थे। लगभग उन्होंने बहुत सारी चीज़ें, संस्कार वगैरह जो यहाँ पर उन्हें मिले थे, जो यहाँ पर लगभग कच्ची उम्र में वो यहाँ पर आए थे दिल्ली में, तो वो जैसे घर में होली गंवाना, यानी कि जन्यो पुण्यो जो यहाँ पर होता है होली में कार्यक्रम, कुछ पैसे खर्च करना, तो ये जो कार्यक्रम करते थे किशनदास से सीखे थे। पर उनके बच्चों को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि कार्यक्रमों में वो पैसा खर्च करे और इतना सब कुछ करे अरेंज, तो ये उनको बिल्कुल पसंद नहीं था। और यहाँ पर यशोधर जी चाहते हैं कि क्या हो उनके समाज का सम्मानित बुजुर्ग का यहाँ पर उन्हें मिले, क्योंकि वो इस प्रकार से पूरा समाज के तरीके से जो परंपरा और उन्होंने निभाई ये सारी चीज़ें वो जानते थे कि उन्हें इस प्रकार का मिलना चाहिए। परंतु ऐसा यहाँ पर नहीं कि जो उनके बच्चे वो स्वयं इस प्रकार से कार्य नहीं चाहते। वो यहाँ पर अब जो प्रवचन सुन रहे थे यशोधर बाबू, इसके बाद वो कहाँ चले गए, सब्जी मंडी चले गए। अब यशोधर बाबू को अच्छा लगता अगर उनके बेटे बड़े होने पर अपनी तरफ से प्रस्ताव करते कि दूध लाना, राशन लाना, ये डिस्पेंसरी से दवा लाना, सदर बाजार जाकर दालें वगैरह, ये सारे काम अगर वो कर ले और तो कितना अच्छा होगा, ऐसा सोचते। यदि उनके बच्चे कभी कहे कि ये सारे कार्य हम कर दिया करेंगे जो लाना वगैरह है काम, परंतु ऐसा नहीं था। जो उनके बच्चे हैं वो अपनी जिम्मेदारी अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहे थे। तो उन्होंने एक बार कहा भी था उनके बच्चों से कि ये सारे काम वो कर ले, परंतु उनके बच्चे जो है वो नहीं कहते कि एक नौकर रख लीजिए आप ये सारे कार्य के लिए। और साथ में जो उनका बेटा है यहाँ पर विज्ञापन कंपनी में जो डेढ़ हज़ार रुपये महीने से लगा था, बड़ा बेटा सबसे बड़ा, तो बोलता है कि तनख्वाह मैं दे दूंगा, परंतु वो जानते हैं कि ये उनके लिए इतना ये नहीं है मुश्किल। लेकिन यहाँ पर उनका बेटा जो है अपने वेतन कभी हाथ में नहीं रखे, इस कारण यहाँ पर बोलते हैं कि स्वयं तो हाथ में नहीं रखा तो यहाँ पर कैसे ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो जो नौकर की बात है वो भी यहाँ पर कि कभी तो उन्होंने कहा नहीं उसके बेटे ने, उनके बेटे ने कि आ, पैसे कभी लाकर पिता को नहीं दिए, तो यदि चाहता तो जॉइंट अकाउंट भी कर सकता था। तो यही यहाँ पर इनकी बातचीतें होती है बेटे और के बारे में बताते हैं जो उनके, कि सारा घर अगर वो नौकर भी रख लेते तो क्या करता वो बेटा उनके ही पक्ष में कार्य करवाता, उनके लिए सब कुछ कार्य करवाता। और जो नौकर होता वो भी कहता कि मेरा नौकर है और मैंने रखा है तो मेरे ही सारे काम करेगा, ऐसा उनका बेटा कहता। तो यही यहाँ पर उनकी बातें हो रही हैं।
और यहाँ पर पंत को पहले जो धोखा हुआ कि किसी गलत जगह आ गया, पहले क्वार्टर में पहुँचे, तो क्योंकि जो उनका बेटा है वो लगभग उन्होंने पूरे क्वार्टर को चेंज कर दिया था और पूरा कार्य जो है अपने अनुसार करने लगा था। इसी कारण उन्होंने चाहते थे कि नौकर रखेंगे तो नौकर पूरा उनका कार्य करेगा। तो अब यहाँ पर जो क्वार्टर के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा, उन्हें लगा कुछ गलत जगह तो नहीं आ गए। क्यों? क्योंकि घर पर लगभग सभी सजा धजा था, कार कारें आई हुई थी और मोटरसाइकिल भी थी और बहुत से लोग विदा ले रहे थे, यानी आना जाना चला हुआ था, मेहमानों की भीड़ लगी थी और रंगीन कलर की झा झालरें गुब्बारे लटके हुए थे और रोशनियाँ जल रही थी, रंग बिरंगे कलर से अलग अलग तरीके से सजा हुआ था। अब यहाँ पर उन्हें अपना बड़ा बेटा भूषण पहचान में आया, जिससे कार में बैठा हुआ कोई साहब हाथ मिला रहा था और कह रहा था, give my warm regards to your father, मतलब अपने पिताजी को मेरी तरफ से विशेष दीजिएगा, बेस्ट विशेष। यहाँ पर यशोधर बाबू ठिठक गए। उन्होंने अपने से पूछा, क्यों आज मेरे क्वार्टर में क्या हो रहा है? इसका जवाब भी उन्हें अपने को दिया, जो करते होंगे यहाँ पर इनकी माया यही जाने, मतलब जो यहाँ पर बच्चे कर रहे हैं यही जाने क्या करा होगा इन्होंने, इतना सजाया धजाया है। और इसी और उनकी पत्नी की और उनकी बेटी की कुछ मेम साहबों को विदा करते बरामदे में खड़ी थी उनकी पत्नी और बेटी। तो यहाँ पर वो देखते हैं और उन्हें कुछ लगता है कि यहाँ पर इतना सब कुछ ये क्या हो रहा है। और जो उनकी पत्नी कहती है कि सिर पर पल्लू वल्लू मैंने कर लिया, बहुत तुम्हारे कहने पर समझे, मेरी बेटी वही करेगी जो दुनिया कर रही है, मतलब लड़की को जैसे रहना है वो उसी प्रकार से रहेंगी। पुत्री का पक्ष ले रही थी, मतलब उनकी बेटी का ही पक्ष ले रही थी यहाँ पर। तो वो एकदम से चौंक जाते हैं, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर क्या हो रहा है। और जो मेहमान है वो बहुत सारे मेहमान यहाँ पर आना जाना भी करते हैं, तब उन्हें कुछ पता नहीं चलता है। जब कार वाले लोग चले गए तब यशोधर बाबू ने अपने क्वार्टर में कदम रखने का साहस जुटाया। पहले तो उन्होंने सबको आने जाने दिया, फिर जब यहाँ पर हुआ भीतर अब भी क्या चल रही थी, पार्टी चल रही थी। उनके पुत्र पुत्रियों के कई मित्र, उनके बेटे और बेटियों के रिश्तेदार भी बहुत सारे जमे हुए थे। अब उनके बड़े बेटे ने अब देख लिया उन्होंने, अब बड़े बेटे उनको बोलते हैं, उनका जो बड़ा बेटा भूषण है वो बोलता है, बब्बा आप भी हद करते हैं, सिल्वर वेडिंग के दिन साढ़े आठ बजे घर पहुंचे, अभी तक मेरे बॉस आपकी राह देख रहे थे। लगभग यहाँ पर जो है आज भी लेट हो गए, क्योंकि ये सारा कार्यक्रम जो हो रहा था वो उनकी यहाँ पर जो सालगिरह मनाई जा रही थी, शादी की सालगिरह के लिए उनके बेटों ने और बच्चों ने एक पार्टी रखी थी और सारे पूरे उनके मित्र रिश्तेदारों को बुलाया था, जो उनके ऑफिस कर्मचारी उनके सबको यहाँ पर बुलाया गया था। तो अब यहाँ पर लेट हो चुके थे, यशोधर बाबू है वो लेट हो चुके थे, तो इसी कारण यहाँ पर आ, यही हश पूरी बातें चीतें हो रही है। तो यहाँ पर यशोधर बाबू भी जवाब दे देते हैं और जब से तुम्हारा यशोधर बाबू टिप्पणी करते हैं आ, कि तुम्हारा डेढ़ हज़ार महावार कमाने लगा तब से, यह टिप्पणी थी चंद्रदत्त तिवारी की। क्यों? क्योंकि जो इसी साल एम एस यहाँ पर एस ए एस पास हुआ है और दूर के रिश्तेदार यशोधर बाबू को भांजा लगता है। और यहाँ पर तमाम तरह की शिकायतें थी उनके बेटे को, वैसे बहुत सारी शिकायतें थी। कुल मिलाकर उन्हें अच्छा लगता था कि लोग बाग उन्हें ईर्ष्या का पात्र समझते हैं।
तो जो बातें होती है वो यहाँ पर होती है और चूँकि यशोधर बाबू को है इस प्रकार से जो मेहमान वगैरह आए ये उन्हें पसंद नहीं आया क्योंकि वो नहीं चाहते थे इतना कुछ हो। अब यशोधर बाबू इतनी सारी भव्य पार्टी देखते हैं और समझते उन्हें कुछ थोड़ा संतोष भी होता है कि आ, जिस अनाथ यशोधर के जन्मदिन पर कभी लड्डू भी नहीं आया, मतलब उनके जन्मदिन पर कभी आज तक लड्डू नहीं आया, उनकी विवाह सालगिरह पर इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने किया धूमधाम से। पच्चीसवीं वर्षगांठ पर केक, चार तरह की मिठाई आई है, नमकीन आया है, फल, कोल्ड ड्रिंक सब कुछ मौजूद है। और जबकि उन्होंने जो उनका शादी थी वो कॉरपोरेटिव से कितना दो चार हज़ार रुपये निकाल कर कर्जा निकाल कर की थी। तो यहाँ पर ये उनकी पहली शादी जो थी, शादी के समय उन्होंने दो चार हज़ार रुपये कर्जा निकाल कर की थी, लेकिन यहाँ पर उनकी एनिवर्सरी पर इतना सारा चीज़ें शामिल है, ये देखकर उन्हें आश्चर्य भी होता है। तो यहाँ पर पूरे बता उनकी बातचीत होती है जो यशोधर बाबू है उनकी। तो जो गिरीश है वो आए हुए, जो गिरीश है वो यशोधर बाबू की जो पत्नी है उनका क्या है, चचेरा भाई है। तो उनकी पत्नी का यहाँ पर भाई आया है और बड़ी कंपनी में क्या है, मार्केटिंग मैनेजर है। इसकी सहायता से यशोधर बाबू के बेटे को अपना यह संपन्न माला समहाउ भयंकर ओछाट यानी ओछेपन का धनी मालूम होता है। आ, तो उन्हें ऐसा लगता है कि आ, इसी के कारण जो है भूषण को बिगाड़ दिया है जो गिरीश है, उन्हीं के कारण उन्हें ऐसा लगता है, क्योंकि जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जो ज़्यादा जिनके पास में लगता है उन्हें ऐसा कि जो पैसा ही सब कुछ है और यहाँ पर उन चीज़ों को ये मूल्य नहीं देते, जो नैतिक मूल्य है उनको मूल्य नहीं दे पाते हैं ये। तो उसी के बारे में बात करें यशोधर बाबू, इसी कारण उन्हें ओछेपन जैसा लगता है कि मात्र दिखावे वाले धनी है ये। और यहाँ पर आ, जो भूषण है अपने मित्र सहयोगी का यशोधर बाबू से परिचय कराना शुरू कर दिया। उनकी many happy returns of the day का thank you कहकर जवाब देते हुए जिन लोगों का नाम पहले बता दिया गया उनके और Y D Pant home minister Bhushan father कहकर स्वयं हाथ बढ़ाते हुए यशोधर बाबू ने हरचंद यह जताने की कोशिश की कि भले वह संस्कारी कुमाऊनी है तथापि विलायती रीति रिवाज से भलीभांति परिचित है। यशोधर बाबू ऐसा जताना चाहते हैं कि वो मानते हैं वो विलायती, परंतु यहाँ पर उनके संस्कार उनके और है, पूरे उसी तरीके से वो अपनाना चाहते हैं भली कहने के लिए वो यहाँ पर मना रहे। तो उनके लिए ये कहना था कि जो ये पार्टी वगैरह मन रही है सब चीज़ें क्या है, ये यहाँ पर जो है गोरे लोगों का मानना है, ये ऐसा वो नहीं मनाते, उनके जो संस्कार है वो उन्हें ऐसे मनाने के लिए परंपरा ये इजाज़त नहीं देते हैं, उन्हें केवल एक साधारण रूप से और सादगी रूप से इसको मनाना चाहते हैं। अब जो उनकी बेटी है यहाँ पर यशोधर बाबू की, वो चाहती है कि यहाँ पर जो उसके माता पिता है वो केक काटे। तो यहाँ पर वो नहीं चाहते, यशोधर बाबू को सब कुछ पसंद नहीं है केक वेक काटना, उन्हें विलायती परंपरा लगती है। आप चाहते हैं उनके बच्चे सब कुछ की उनकी पत्नी जो उनकी माता पिता दोनों साथ में केक काटे। अब उनकी जो वाइफ है वो थोड़ा शर्माती भी है, लेकिन बेटी जब हाथ खींचती है उन्हें केक के पीछे ले जाते हैं तो दोनों को लेके जाती है बेटी। आ, लेकिन यशोधर बाबू क्या कहते हैं, somehow I don't like all this, मुझे ये सब बिल्कुल पसंद भी नहीं है, लेकिन उन्हें केक काट ही दिया। गिरीश ने उनकी अनमनी, किंतु जो अजीब सी छवि होती है जैसे उनको पसंद नहीं था कि मुझे केक वेक काटना, तो ये क्या करा गिरीश ने उसकी फोटो भी खींच ली, कैमरे में कैद कर ली। अब दोनों हस्बैंड वाइफ से कहा गया कि केक से मुंह मीठा करे एक दूसरे का। अब पत्नी ने तो खा लिया, मगर यशोधर बाबू ने इनकार कर दिया कि मैं ये सब कार्य नहीं करता, मैं केक नहीं खाता, सीधे सीधे बोल दिया कि मैं इसमें क्या होता है अंडा मिला हुआ था, इस कारण मैं केक नहीं खाऊंगा।
फिर उनको याद दिलाया कि कुछ वर्षों पहले तक तो आप खाते थे, आप मांसाहारी थे, एक टुकड़ा खा लेंगे तो क्या होगा, लेकिन वो नहीं माने और अनुरोध किया कि लड्डू ही खा ले। अब जो भूषण है उसके के एक मित्र ने लड्डू उठाकर उनके मुंह में ठूसने का बहुत कोशिश भी की, लेकिन यशोधर बाबू इसके लिए राजी नहीं हुए, उन्होंने मना कर दिया। तो बब्बा पहले जाकर संध्या कीजिए, आपकी वजह से हम सब लोग कब तक रुके रहे। तो सीधे क्या कहते हैं, मेरा संध्या का समय हो गया है, मैं संध्या नहीं की है इसलिए मैं नहीं खाऊंगा, ऐसा करके लड्डू भी मना कर देते हैं और जाके अब अपने पूजा कार्यक्रम में बैठ जाते हैं। और बोलता है, उनके बच्चे लोग बोलते हैं तो आप संध्या नहीं करेंगे तब तक हम भी नहीं खाएंगे क्या? तो यशोधर बाबू बोलते नहीं आप लोग खाइए, ये सब फॉर्मेलिटी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब वो जाते हैं और पूजा करने के लिए उनकी पत्नी उनके बच्चे बारी बारी से आकर झाँकते भी रहते हैं बहुत देर तक। वो चाहते सिर्फ उनका बहाना है पूजा करने का, संध्या करने का, कि मैं जाकर बैठ जाऊँ, जब तक मेहमान नहीं जाते तब तक वो पूजा करने के लिए बैठ जाते हैं, केवल उनका बहाना है। और तब तक रहते हैं जब तक कि पूरे मेहमान ना चले जाए। आप बार बार आके देखते हैं उनके बच्चे उनकी पत्नी बारी बारी से कि आ, कब तक आएंगे मेहमान लोग, जा रहे हैं जल्दी से आ जाए, सब मेहमानों को विदा करे, लेकिन वो उठने का नाम ही नहीं ले रहे। लगभग अपने उन्होंने थोड़ी सी मिनट की पूजा को पच्चीस मिनट तक खींच लिया और तब तक खींचा तब तक मेहमानों को उनकी आवाज़ सुनाई ना दे कि चले गए और ध्यान लगा के पूरे बैठ चुके थे यहाँ पर। और उन्हें कौन दिखाई दे रहा था उनकी पूजा में, जो उन्होंने नीला बिंदु एक प्रकाश का था उसके सिर्फ उन्हें किशनदा दिखाई दे रहे थे। अब यशोधर बाबू किशनदा से पूछ रहे थे कि जो हुआ होंगा से आप कैसे मर गए, जैसा पहले आया था कि इसका अर्थ है जो जिनके बीवी बच्चे बाल बच्चे नहीं होते उसकी यही चिंता में वो मर जाता होगा, जो हुआ होगा में से मरते हैं, तो वही वर्णन यहाँ पर है। तो सब कुछ वही है। अब यशोधर बाबू ने पजामा कुर्ते और जो ऊनी ड्रेसिंग गाउन पहने, सिर पर गोल विलायती टोपी, पाँव में देसी खड़ाऊ, हाथ में डंडा धारण की किशनदा से अकेलेपन के विषय में बहस करनी चाहिए। तो जो उनका पच्चीस मिनट का पूरा हुआ वार्तालाप उसमें यहाँ पर वही है। अब हर रविवार जो किशनदा है शाम को ठीक चार बजे यशोधर बाबू के घर आया करते थे। उनके लिए जो किशनदा है उनके लिए गरम गरम चाय बनवाई जाती थी। उनका कहना था कि जिसे फूंक मारकर ना पीना पड़े वह चाय कैसी। चाय सुड़कते हुए किशनदा प्रवचन भी करते थे, मतलब लगभग चाय पीते हुए दोनों के बीच में बातें उठती थी, वो किसी भी टॉपिक पर चर्चाएं करते थे। और यहाँ पर उन्हें विश्वास है कि जो किशनदा है वो जो जनरेशन गैप है उनके और उनके बच्चों के बीच में वो इस पर भी उन, उनको कुछ राय देंगे, यशोधर पंत को राय देंगे, ऐसा सोचते हैं किशनदा से। इसलिए वो यहाँ पर इस प्रकार से गहन धारणा में लिए हुए है कि किशनदा इस पर उनकी जरूर मदद करेंगे। और यह सब उन्हें ऐसा लगता है कि ये सब कुछ मोह माया जैसा है, अब वो क्योंकि बहुत हो चुके हैं, उन्हें ऐसा लगता है यशोधर पंत को। यशोधर बाबू बात आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उनकी घरवाली उन्हें झिड़कते हुए आप पहुंची कि आप आज पूजा में ही बैठे रहोगे। वो जैसे किशन दास से बात कर रहे थे, उनके दिमाग में जो आ, उनके अंदर में पूरा चल रहा था, वैसे उनकी पत्नी आई और बोली चले चलिए कि आज पूजा में बैठे रहोगे। फट से उठे आसन से और दबे स्वर में पूछने लगे क्या मेहमान चले गए? पत्नी ने बताया कुछ गया है कुछ है। उन्हें जानना चाहा कि कौन कौन है और आश्वस्त होने पर कि अब रिश्तेदार ही है, तो फटाक से क्या हुआ वो बाहर आए और लाल गमछे में बैठक में चले गए, जिसे पहनकर वो क्या करने गए थे, संध्या की पूजा करने गए थे। और गमछा पहनने की आदत थी उन्हें, किशन दास से विरासत में मिली थी, यानी कि यहाँ पर फिर से जो उनके मार्गदर्शक है उनके बारे में वर्णन है।
Everybody gone party over यशोधर बाबू ने मुस्कुराकर अपनी बेटी से पूछा, अब गोया गमछा पहने रखा जा सकता है? मतलब जब तक सभी लोग थे तब तक वो यहाँ पर उनके बच्चे भी उन्हें डांटते, एक तरीके से झिझकते कि आपने इस तरह के कपड़े क्यों पहने, हमारे सारे मेहमान हैं, रिश्तेदार हैं। तो अब उन्होंने देखा कि केवल रिश्तेदार, तो उन्होंने बोला अब ये मैं पहन सकता हूँ आराम से। आ, बेटी हमें जिसमें सज जाएगी वही करेंगे ना, तुम्हारी तरह जीन पहनकर हमें तो सजना आता नहीं। उनकी बेटी उनको और बोलती है कि आपने ऐसा क्यों पहना, क्यों बैठक में आ गए? तो वही बोलते हैं कि मुझे जो अच्छा लगेगा, अब तुम ये पहनती हो तो तुम तुम्हें अच्छा लगता है, अब मैं ये पहनूंगा तो मुझे अच्छा लगता है, इसलिए ऐसे बोलते हैं। अब जो उनका बेटा भूषण बोलता है आपके लिए प्रेजेंट है, खोलिए ना, मतलब आपके लिए कुछ उपहार लाया हूँ, इसको खोल कर देखिए। तो बोलते हैं यशोधर ये क्या ज़रूरत है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्या प्रेजेंट प्रेजेंट लाया हो बोले तुम। अब भूषण सबसे बड़ा पैकेट उठाकर और खोलते बोलता है इसे तो ले लीजिए, यह हमें आपके लाया ऊनी ड्रेसिंग गाउन है, उनकी बनी हुई है। आप सवेरे दूध लेने जाते हैं तो फटा पुल जो लोअर है, पुल ओवर वो पहन के चल जाते हैं, बहुत बुरा लगता है। इसलिए आप क्या करेंगे, आप जो गाउन लेकर आए, उनका बेटा है उनके लिए गाउन लेकर आया, चाहता है कि अब ये दूध लेने, वो बेटे को सिर्फ उपहार की चिंता नहीं है, बेटे को केवल इसकी चिंता है कि अब वो जो जाता है, जो यशोधर बाबू सुबह पहनकर जाते हैं वो फटे वाले वो पहनकर ना जाए, वो क्या पहन के जाए, जो ये गाउन है यानी कि जो मॉडर्न तरीके की आधुनिक है वो उसको पहन के जाए, ताकि उनके बच्चों का इंप्रेशन अच्छा रहे। दूध लेने जब जाते हैं तो वो ये पहन कर जाए, जिससे उनके बच्चों का इंप्रेशन उन पर जमा रहे, ये ऐसा चाहते हैं। तो अब बेटी पिता का पाजामा कुर्ता उठाया है कि इसे पहन इसे पहनकर गाउन पहने। थोड़ा सा नानुच करने के बाद यशोधर जी ने इसे आग्रह की रक्षा की और गाउन का सैश कसते हुए उन्होंने कहा अच्छा तो यह ठहरा ड्रेसिंग गाउन, इसको कहते हैं। मतलब उन्होंने ऐसा थोड़ा सा आ, कोशिश की उसको पहनने की और यहाँ पर बताया। अब यह कहना मुश्किल है कि इस घड़ी में उन्हें यह बात चुभ गई कि उनका जो बेटा यह कह रहा है कि आप सवेरे ड्रेसिंग गाउन पहनकर दूध लाने जाया करें, वह यह नहीं कह रहा कि दूध मैं ला दिया करूंगा। इस गाउन को पहनकर उनके अंगों में यह किशंदा उतर आया हो जिसकी मौत जो हुआ होगा से हुई। तो ये कहानी में यहाँ पर है उनके जो अंतिम है इसका वाक्य का बहुत बड़ा अर्थ है। जैसे जो कह रहा है उनका बेटा यदि उन्हें सिर्फ कपड़े से प्रॉब्लम है तो सीधे उनका बेटे ने कहना था कि लाओ मैं ला दूंगा तुम्हें, इस, इस, लाओ पिताजी मैं कर दूंगा, दूध ला दूंगा, पर आपको इसकी आवश्यकता नहीं है जाने की। परंतु वो कह रहा है कि आप गाउन पहनकर जाए ताकि उनका जो इंप्रेशन है कि देखिए हम जो मेरे पिताजी है वो भी मॉडर्न है और हम सारी फैमिली किस तरीके के विचारों और सोच वाली, ये ऐसा चाहता है। तो यहाँ पर जो पूरी कहानी आधारित है वो लगभग यहाँ पर जनरेशन पीढ़ियों के गैप पर आधारित है। जैसे वर्तमान समाज की पीढ़ी जो वर्तमान समाज के युवा जो बच्चे हैं वो चाहते हैं उनकी सोच के अनुसार यहाँ पर वो जो है पुरातन से एकदम बैलेंस नहीं बैठा पाते। तो ये कहानी पूरी उस पर आधारित है। तो यहाँ पर आप आज के इस वीडियो में देख आपने वितान भाग दो कक्षा बारहवीं के जो यहाँ पर कहानी सिल्वर वेडिंग, बहुत अच्छी कहानी थी जो मनोहर श्याम जोशी जी द्वारा लिखी गई है। तो ऐसे ही वीडियो के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि आपके सभी फ्रेंड्स की हेल्प हो सके। तो यहाँ पर जो सिल्वर वेडिंग है इससे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो वो क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर करेंगे। तब तक आपको आरओ के जो वीडियोस है चैप्टर वाइज यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दी गई, वहाँ से जाकर भी आप आरओ के चैप्टर्स को देख सकते हैं। तो यार मिलते हैं ऐसे वीडियो में, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.